नशी के मामले में गुजरात पंजाब से प्रतिस परदा करता नजर आया है कल वलसाड के उद्वाडा में तट से 12 किलों का चरस जब्ट की गए थी आज सुरग के हजीरा से चरस जब्ट की गए अब दक्षिन गुजरात के तट से अग्यात हालत में डक्स मिलने का सिलसिला शुरू हो गया है सुमवार को वलसाड के उद्वाडा समुद्र तट से चरस के 10 पैकेट बरामत होने के बाद आज वलसाड और सूरत समुद्र तट से चरस के और पैकेट मिले वलसाड के दंती भागल बीट से 21 पैकेट और सुरत के हजीरा बीट से 3 पैकेट बारा मत के गए दो दिन से अलग-अलग स्तारों से चरस लावारी सालत में मिलने से ये आशंका जताई जा रहे है कि अगली बार और अधिक मातरा में चरस मिलेगी जिसके चलते अब पूलिस ने तटिये इलाके में तलाशी अभ्यान चलाए है और लोगों से अपिल की गई है कि अगर उन्हें कोई गैर विरासत वस्तु नजर आये तो वो सुचित करे सवादता सुजात विडेर बीएच्पी निउस सुरत अगाव भुद्काल मा बेजर थेविस मानें अफगानी चरस पकड़ाई है तेनी ड्राइव पन चालती है ती एधर में मा आमारुज एक फिसर्मेन वाच ग्रूप जे एक्टिव छे एमा इन्फोर्मेशन अमने मली के बैई आवा एक बे पेकेटों मले ला छे यहां मली आवे छे तो हजीरा मरीन अने एसोजी बनने त्यां सर्च करता अमने 3 किलो अने 704 ग्राम चोपन ग्राम अफगानी चरस जेनी किमत इंटरनेशनल बाव मुजब एक करोड ने 30,000 रूपया ठाई छे चरस नी अंदर जे पेकेटों मल्या छे एमा अफगानी चरस ने स्टार्बक्स कोफी ना सिम्बल छे बिजी जे तपास चे अगाव नी पन जे तपास हो छे चालो चे अगाव बेयेजार तेविस नी अंदर यहां सूरत सिटी नी अंदर 9 किलो 8 किलो अने 30 किलो एमा एसोजिये ने क्राइम रांच ने आउज अफगानी चरस मलेलुचे जेनी कूल किम्मत 15 करोड ने 45 लाग जे तली थाई छे आउपरांत ताजे तरमाज वलसाड मा उदवाडा मा लगबग 6 करोड नू आउज चरस मलेलुचे अने वलसाड माज तेर करोड न माची मारो एनी साथ ये पोलिस नी सतर क्रताना कारणिया तमाम जे चरस नो जत्तों से पकड़ाय गयो नो छे चरस नो पेकिंग एकडम वाटरप्रूब टाइप नो वहीचे ले पाणिमा एक काई स्वल्यूबल थतू येव लागतू ना थी एटले जाऊ चरस जे चे ये तणाई ने आवे छे अने अगाव पान बदी एजंशियो आतापास मा चोड़ाय तीन आतापास मा बदी एजं आवना बेच चे उके लाई जेसे